मानव जीवन के रंगमंच पे तीन कैटेगरी के लोग हैं, तीन तरह के लोग हैं, जो कि इनकी विचारधाराएं जो है ये तीन प्रकार के हैं। आपको बता दे रहा हूँ, ये एक होते हैं मिडिल, और एक होते हैं मूर्ख, और एक होते हैं mahamurkh। तीनों में आपकी अंतर बता रहा हूँ, ये तीनों कैटेगरी के कौन- कैसे कैसे लोग होते हैं। तो पहले आप लोगों को मूर्ख की व्याख्या कर रहा हूँ, जो कि वो स्कूल का रास्ता तक नहीं देखे, क ख ग घ का अक्षर भी नहीं जानते हैं। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि एक कहावत भी है कि काला अक्षर भैंस बराबर, एक और उसमें कहावत है कि लिख लोढ़ा पढ़ पत्थर। तो, तो मित्रों, उन अनपढ़ व्यक्ति को लगेगा कि हमारा ये मजाक उड़ा रहा है, हम पढ़े लिखे नहीं है तो हमारा मजाक उड़ा रहा है। ये मजाक करने का उद्देश्य मैं नहीं बता रहा हूँ, मैं उसका उद्देश्य इसलिए बता रहा हूँ कि वो हमारे धर्म ग्रंथ का ज्ञान नहीं रख पाते हैं अनपढ़ की वजह से। अगर शायद वे पढ़े लिखे होते तो हमारा धर्म ग्रंथ का ज्ञान रखते, यह हमारा धर्म ग्रंथ कैसा है, धर्म ग्रंथ वाकई में सत्य है या असत्य है, तो उसके बारे में जानकारी रखते। और इसी ना जानकारी रखने के वजह से ये क्रिश्चियन लोग आते हैं और उनकी ये बागडोर अपने कार्य अनुसार वो संभालते हैं और रुपये पैसे का लालच देते हैं। और क्या बताते हैं कि ये जो तुम्हारे भगवान हैं ये भगवान नहीं है, जिसे तुम भगवान मान रहे हो वो भगवान हैं ही नहीं, वह हमारे भगवान हैं, यीशु के शरण में आ जाओ। और ये लोग क्या क्या कार्य करते हैं आप लोग को बता रहा हूँ। सुबह को तीन बजे उठ जाना है ये लोगों को, और सुबह ही सुबह तीन बजे सब लोग जब सोया रहता है तो ये डीजे पे फुल साउंड में गाना बजाते हैं। और ये लोग से अगर आप लोग बात कीजिएगा कि ये क्या कर रहा है, दुष्टता का ये अभाव दे रहा है, तो, तो ये क्या कहते हैं कि मैं दुष्ट कार्य नहीं कर रहा हूँ, मैं अपने घर का शैतान भगा रहा हूँ। मेरे ये जो डीजे से जो आवाज़ निकलता है, इससे जितना दूरी तक ये आवाज़ जाएगा, इसकी ध्वनि जाएगी, तो उतने दूर तक शैतान का निवास नहीं होगा, शैतान भाग जाएगा। तो इन मूर्खों को पहले ये तो ज्ञान होना चाहिए कि शैतान है कहाँ। शैतान ये जो मंद बुद्धि का प्रबलता है, यहीं पे शैतान है। आप दुष्टता ये कार्य कर रहे हैं, यही शैतान का पर यहीं पे निवास करता है, जो कि आप क्रोध, क्रोध जब तक त्यागिएगा नहीं तब तक आपका ये शैतान आपके अंदर से भागेगा नहीं। जब तक आपके सर पे क्रोध है तभी तक आपका शैतान, बोलते हैं ना कि इसके सर पे शैतान सवार है, तो शैतान कब सवार होता है? शैतान आपके सर पे उस समय सवार होता है जब आप क्रोध में रहिएगा, किसी के प्रति उल्टा निगाह रखिएगा, तब आपके प्रति सर पे शैतान सवार होता है। और ये डीजे पे गाना क्या बजाते हैं कि मेरे स्वर्ग के राजा हमको प्यार चाहिए। तो इन गधों को पहले ये तो ब-, ये तो मालूम होना चाहिए कि क्या स्वर्ग का राजा ये यीशु नहीं है, स्वर्ग का राजा इंद्र है और नर्क का राजा यमराज है। तो इंद्र जो बता रहे हैं स्वर्ग का राजा, ये भगवान सूर्य का बड़े भाई हैं, और जो नर्क का राजा जो बताए हैं यमराज को, वे सूर्य के बड़े पुत्र हैं। तो मित्रों, सबसे बड़ा शैतान तो ये लोग हुए कि इन लोग को तो पहले धर्म का ज्ञान नहीं है कि स्वर्ग का राजा कौन है, नर्क का राजा कौन है, जो भी मन में आए वो गा दिए, और सुनने वाला भी मूर्ख है और ये बजाने वाला भी मूर्ख है और गाने वाला भी मूर्ख है। ये सारे के सारे मूर्ख ही मूर्ख हैं। अब मैं आपको बता रहा हूँ मिडिल वाले, जो बीच वाला जो बताया है कि जो मैट्रिक इंटर ग्रेजुएशन कर लिए हैं, वो ज़्यादा तक तो पढ़ाई नहीं कर पाए, हो सके उनकी अर्थव्यवस्था गड़बड़ हो या किसी कारण से वो पढ़ाई नहीं कर पाए, तो वो ज़्यादा नहीं पढ़ पाते हैं, वो अपना काम चलाऊँ पढ़ाई कर चुके हैं, तो वे, वे अपना कार्य भार संभाल रहे हैं, परिवार संभाल रहे हैं, तो वे लोग धर्म ग्रंथ का ज्ञान रखते हैं कि हमारा रामायण क्या है, भागवत गीता में क्या लिखा हुआ है, क्या सच्चाई है, क्या इस, इसके अनुसार कार्य करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। और जो तीसरे कैटेगरी का जो बताया हूँ mahamurkh, जो कि पीजी, पीएचडी, डिप्लोमा, एमफिल, मतलब जितने वगैरह वगैरह ये लोग डिग्री ले चुके हैं, तो ये लोग को क्या सोच है कि अब तो हमसे सर्वश्रेष्ठ कोई है ये नहीं है। अब ये क्या करते हैं, ये साइंस की दुनिया में चले जा रहे हैं। ये इन लोग को लगता है ना कि अब ये सृष्टि जो है ना, ये साइंस के बदौलत चल रही है, ये साइंस ही सब कुछ है। तो इन गधों को ये बता दूं कि साइंस की उत्पत्ति लगभग सौ वर्ष से ये उत्पत्ति हुई है, जो कि साइंस के मुताबिक ये लोग, एक एग्जांपल आपको दे रहा हूँ, ये अल्ट्रासाउंड जो मशीन होता है, तो जैसे कि बताया कि लगभग सौ वर्ष से, मान लीजिए कि सौ वर्ष से ये लोग का साइंस का उत्पत्ति हुआ है, तो अल्ट्रासाउंड में मालूम चलता है कि हाँ ये आपका बच्चा मतलब जो बच्चा है वो लड़का है या लड़की है, लिंग निर्णय का ये प्रारूप जो बताता है। तो मित्रों, हमारे ग्रंथ में अगर पढ़िएगा तो ये चीज़ लिखा हुआ है कि ये जो कपिल मुनि जो थे, ऋषि जो थे, वो अपने अपने पत्नी को ये लगभग हजारों बरस पहले वो बता चुके थे कि बच्चा का जो प्रजनन प्रक्रिया चलता है, रजोधर्म जो बोला जाता है, रजोधर्म यानी कि ये मानसिक अवस्था जो औरत का महीना आता है, तो उस समय की ये व्याख्या बताते हैं कि चार दिन के बाद, अगर चार दिन के बाद पाँचवा पाँचवा दिन अगर पति पत्नी आपस में जो संभोग करेंगे तो पुत्री की प्राप्ति होती है, छठे दिन करेंगे तो पुत्र की प्राप्ति होती है। तो इसी प्रकार से बताया है कि जो सम समय का जो दिन है वो पुत्र की प्राप्ति का है, विषम संख्या वाला जो दिन है वो पुत्री की प्राप्ति का है। तो इस प्रकार से वो हजारों बरस पहले वो बता चुके थे और भी बताए थे कि सर्वप्रथम बच्चे का ये सर का सर का प्रजनन होता है, उसके बाद हाथ बनेगा, उसके बाद पैर बनेगा। तो प्रथम माह में उसका ये गर्दन के ऊपर का ऊपरी भाग जो बनता है, और दूसरे माह में हाथ बनेगा, तीसरे माह में पैर, और तीसरे माह के अंतराल में ही वो लिंग का निर्धारण उसी समय होता है कि ये पुत्री है या पुत्र है। तो वे हजार बरस पहले कपिल मुनि बता चुके थे अपनी पत्नी को। और ये अल्ट्रासाउंड उसी, ये जो साइंस है, तो अल्ट्रासाउंड के मशीन जो बनाए हैं तो वही ग्रंथ पढ़ के और बनाए हैं। तो ये बोलते हैं कि हम साइंस सबसे सर्वोत्तम हैं और सबसे आगे हैं। तो ये लोग साइंस के दुनिया वाले लोग क्या बताते हैं, ये जो सूर्य निकलते हैं तो इनको बताते हैं ना कि ये हाइड्रोजन और हीलियम गैस है। तो हाइड्रोजन और हीलियम गैस है तो ये पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण द्वारा ये जो खाना बनाते हैं पेड़ पौधे, तो आप लोग तो जानते हैं कि पेड़ पौधे से ऑक्सीजन मिलता है और हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। तो अगर एक दिन भी सूर्य नहीं निकलेंगे ना तो ये पूरे संसार में प्रलय मच जाएगा, कोई भी प्राणी जीवित नहीं बचेगा। इसलिए कि हर प्राणी ऑक्सीजन से ही जीवित रहता है। तो इतने साइंस के पास अकल नहीं है और ये साइंस तो जानता है कि हम किस प्रकार से ये ये अपना जो technology तैयार किए हैं वो ग्रंथ से ही तैयार किए हैं, मगर वो लोग ये बात नहीं बोलते हैं कि हम science सबसे आगे है और तरक्की कर रहा है। ये इन गधों बोल रहे हैं जो नया नया जो पढ़ रहे हैं वे लोग बोलते हैं। तो मित्रों, कहने के लिए तो बहुत कुछ है, अगर और विस्तार रूप से बताना चाहूँ तो मेरा वीडियो काफ़ी लॉन्ग चला जाएगा, जो कि आप लोग इतना लॉन्ग नहीं देख सकेंगे। तो इसके लिए अब मैं वीडियो को समाप्त कर रहा हूँ, बाकी चीज़ें मैं आप लोग को बाद में बताऊँगा।